हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। अगर आप सभी भी मोबाइल फ़ोन से Blogging करना चाहते हैं, आपके पास laptop नहीं है और आपके पास सिर्फ एक ऑप्शन है, वो आपका स्मार्टफोन, तो बहुत आसान है, आप टेंशन मत लीजिए। मैं आज आपको बताऊंगा कि अपने मोबाइल फ़ोन से कैसे बहुत ही बढ़िया Blogging कर सकते हैं। तो जैसा कि आप सभी देख सकते हैं, ये एक मेरा blogger अकाउंट है। जी हाँ, ये मेरा एक blogger अकाउंट है जहाँ से मैं Blogging करता हूँ। आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे, यहाँ पे एडसेंस का अप्रूवल भी मिल रखा है और ये मेरा ही अकाउंट है और मैं आपको जो है इसमें कुछ पोस्ट को भी ओपन करके दिखाता हूँ। तो चलिए भी आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं कि मोबाइल से Blogging कैसे करते हैं। लेकिन एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करना और पहली बार हमारे चैनल पे आए हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो फॉर एग्जांपल मैं आपको ये वाला जो है अपना एक पोस्ट ओपन करके दिखाता हूँ और जैसा कि आप सभी देख पा रहे हैं, इसमें जो है आपको blogger के सारे ऑप्शन मिल जाते हैं जो कि आपको एक laptop में मिलता है। यहाँ पे आप सभी बोल्ड कर सकते हैं, जैसे मैंने इस बोल्ड पे क्लिक किया और यहाँ पे जो है मैं लिखूंगा यू पी, सॉरी, यहाँ पे आपको बोल्ड पे क्लिक करना है, U U P S C exam. तो यहाँ पे जो है आप इसको बोल्ड कर सकते हैं और बोल्ड करने के बाद जो हाईलाइट होते हैं कीवर्ड्स, तो उसके लिए जो है हम ज़्यादातर यूज़ करते हैं बोल्ड्स वर्ड का। उसके बाद जो है आप यहाँ पे किसी वर्ड को लाइनिंग कर सकते हैं अगर लाइनिंग देना है। जैसे कि मैं किसी अपने वर्ड पे यहाँ पे लाइनिंग लगाना चाहता हूँ, जैसे कि मैं यहाँ पे बोलता हूँ एन डी ए एग्जाम 2020, तो देखिए ये जो है मेरा पूरा का पूरा जो वर्डिंग है किसमें आ गया, एक लाइनिंग में आ गया है। तो ये जो है बहुत ही ईजिली आप इससे कर सकते हैं अपने काम को और यहाँ से जो है अपने वर्डिंग को सेलेक्ट करके आप जो है यहाँ पे इटैलिक वर्ड भी यूज कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आप यहाँ से कलर को भी जो सा सिलेक्ट करना चाहो कलर सेलेक्ट कर सकते हैं वर्डिंग के लिए। उसके बाद आप यहाँ पे अगर कुछ रैंडम चीज़ें लेना चाहते हैं, जैसे कि ये हम ज़्यादातर यूज़ करते हैं डॉट्स का या फिर किसी वर्ड का, तो वो सारी चीज़ें भी आप इसमें ईजिली ले सकते हैं। तो उसके लिए आपको सिंपली करना है, जाना है प्ले स्टोर पे और प्ले स्टोर पे जाके टाइप करना है आपको blogger. यहाँ पे आपको टाइप करना है blogger और blogger टाइप करके आपको करना है सर्च। तो यहाँ पे देखिए पहला जो ये रिजल्ट आ रहा है ये blogger का है, लेकिन आपको जो है यहाँ पे यूज़ करना है blogger प्लस। तो हम यहाँ लिखेंगे blogger प्लस और कर देंगे एंटर। एंटर का अर्थ ही आपके सामने blogger प्लस आ जाएगा और ये एक बहुत ही बढ़िया ऐप है आपकी Blogging के लिए। तो जो मैं आपको बता रहा हूँ ये भी क्या है, आपका एक blogger प्लस का ही एप्लीकेशन है जो कि बहुत ही बेस्ट एप्लीकेशन है आपकी Blogging यूज़ करने के लिए। तो आप जो है blogger प्लस में है अपने blogger को यूज़ कर सकते हैं और अच्छी खासी अर्निंग जनरेट कर सकते हैं। तो मैं आपको दिखाता हूं कि इसको कैसे आप इससे टाइपिंग कर पाएंगे, आप कैसे अपने जो वर्ड की कीवर्ड को इसमें सेट करेंगे और कैसे उसे रैंक कर पाएंगे, ठीक है। तो ये जैसा देखिए ये मेरे सामने एक पोस्ट खुल गया है। तो इसके लिए है आप यहाँ पे जो है पोस्ट, आपकी जितनी भी पोस्ट है लिखी हुई वो आपको जो है नीचे वाले में पोस्ट दिख जाएगी, यहाँ पे जितना भी आपके पोस्ट है, ठीक है। उसके बाद स्टैटिक्स में चलते हैं। तो स्टैटिक्स में जो है आपके व्यूज़, तो लास्ट सेवन डेज़ में व्यू क्या है, लास्ट थर्ड डे में क्या है, थर्टी डेज़ में क्या है और ऑल ओवर आपके व्यूज़ क्या है, वो सारा यहाँ पे मेंशन किया जाएगा। देन यहाँ पे आपको जो है जितने कमेंट्स आएंगे वो दिखेंगे और यहाँ पे आपकी पेजेस, जितने आपने पेज बनाए, तो मैंने कुछ पेज बनाया प्राइवेट पॉलिसी, कॉन्टैक्टर्स, ईजी और डिस्क्लेमर का। और उसके बाद अगर मैं बात करूँ यहाँ पे तो आप लोगों पे जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको कई सारे करंट ब्लॉग, प्रीमियम भी आप इसकी ले सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह के आपको यहाँ पे बहुत ही अच्छा जो है ऑप्शन मिल जाता है, ठीक है। तो गाइज अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर करना। So thank you very much watching this video.